नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में कॉलेज प्रवेश पोस्ट ग्रेजुएट या अंडर ग्रेजुएट यानी कि पीजी या यूजी के लिए जो आवेदन फॉर्म फिल किए हैं उसकी जो वेरिफिकेशन दस्तावेज सत्यापन रसीद जो है आप घर बैठे कैसे फ्री में डाउनलोड करोगे, इसमें आपको क्या दस्तावेज लगेंगे, संपूर्ण जानकारी हम आपको आगे वीडियो में विस्तारपूर्वक स्टेप बाय स्टेप देंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में हायर एजुकेशन यानी कि कॉलेज में जो यूजी और पीजी के लिए यदि आपने आवेदन फॉर्म फिल किया है तो उसके जो दस्तावेज़ है वो वेरिफिकेशन के लिए आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। उसके दस्तावेज वेरिफिकेशन की जो रिसिप्ट है वो आपको घर बैठे आप कैसे डाउनलोड करोगे, तो उसके लिए दोस्तों हमें e pravesh dot M P online dot G O V dot in ये वाले पोर्टल पर आना है। ये वाले पोर्टल से दोस्तों हमने आपको पिछले वीडियो में यूजी और पीजी के आवेदन कैसे करते हैं उसके बारे में जानकारी दी थी। साथ ही दोस्तों ये वाले पोर्टल और वो जो यूजी और पीजी के जो आवेदन की वीडियो की लिंक है दोनों हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे ताकि आप अपना आवेदन भी कर सके और ये वीडियो के माध्यम से आप अपने दस्तावेज वेरिफिकेशन रिसिप्ट भी आप डाउनलोड कर सकें। दोस्तों आपको दस्तावेज वेरिफिकेशन रिसिप्ट डाउनलोड करना अनिवार्य है, क्योंकि जब एडमिशन होगा उस समय वो रिसिप्ट की आवश्यकता रहेगी, इसलिए आप अपने दस्तावेज वेरिफिकेशन की रिसिप्ट जो है डाउनलोड कर ले। ये वाले पोर्टल पर आने के बाद में दोस्तों आपको यूजी की देखना है या पीजी की सेम प्रोसेस से दिखेगी। आपको जिसका भी वेरिफिकेशन रिसिप्ट लेनी है उस वाले ऑप्शन पर जो आपने कॉलेज एडमिशन के समय जैसे रजिस्ट्रेशन नॉन माइनॉरिटी कॉलेज और रजिस्ट्रेशन नॉन माइनॉरिटी कॉलेज यानी कि यूजी और पीजी में जो रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पर आपने क्लिक की थी उसी लिंक पर हमें क्लिक करना है। रिसिप्ट डाउनलोड करने की प्रोसेस दोनों की सेम रहेगी। उसके बाद में घोषणा पत्र पर क्लिक करना है और I agree पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों हमें यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन खुलकर सामने आएंगे, जिसमें न्यू रजिस्ट्रेशन, उसके बाद में fill pay unpaid registration form, उसके बाद में थर्ड नंबर पर हमें एक ऑप्शन दिख रहा है रजिस्ट्रेशन चॉइस और वेरिफिकेशन रिसिप्ट। तो ये जो थर्ड वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो भी आवेदन नंबर था वो आवेदन नंबर देना है, छात्र छात्रा की जन्मतिथि देनी है और जो आवेदन करते समय पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड देना है, कैप्चा कोड देना है और सिंपल से व्यू डिटेल पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम जानकारी देकर व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके से रसीद को पुनः प्रिंट करें, कुछ इस तरीके से आपको जानकारी दिखेगी, जिसमें आवेदक प्रोफाइल विवरण, जिसमें सबसे पहले आवेदन नंबर रहेगा, जो भी आवेदन नंबर आपने लॉगिन करते समय डाला था वो आवेदन नंबर दिखेगा। उसके बाद में एप्लीकेंट का नाम, जन्म तिथि, माता का नाम, पिता का नाम, इधर फोटो और सिग्नेचर दिखेगी। सुरक्षा के लिए हमने सारी जानकारी हाइड कर दी है, इसलिए आप जिसका भी देखोगे उसकी जानकारी आपको यहाँ पर शो होगी। उसके बाद में दोस्तों हमें स्क्रॉल कर कर नीचे आना है। जैसे हम स्क्रॉल कर कर नीचे आएंगे तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको डैशबोर्ड दिखेगा, जिसमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन रिसिप्ट, तो रजिस्ट्रेशन जो है फर्स्ट राउंड की यदि आपने आवेदन किया है, सिर्फ आपके पास एप्लीकेशन नंबर है और आपकी रजिस्ट्रेशन स्लिप कहीं गुम गई है तो यहाँ से आप प्रिंट कर पर क्लिक कर कर इसकी रजिस्ट्रेशन स्लिप प्रिंट कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग की रिसिप्ट भी यहाँ पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख रहा है प्रिंट वेरिफिकेशन रिसिप्ट, तो यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन स्टेटस शो होगा। यदि आपका वेरीफाई है तो यहाँ पर वेरिफिकेशन लिखा है, उसके बाद में फर्स्ट राउंड लिखा है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर वेरिफिकेशन प्रिंट के नीचे ये जो प्रिंटर जैसा ऑप्शन बना हुआ है, ये वाले ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्लिक करना है। जैसे ये वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से पुनः रिसिप्ट दिखेगी ऑनलाइन एडमिशन दो हज़ार तेईस चौबीस। यदि आप पोस्ट ग्रेजुएट का करोगे यानी कि पीजी का करोगे तो यहाँ पर पीजी दिखेगा और यूजी का करोगे तो यूजी का दिखेगा। उसके बाद में डॉक्यूमेंट verification status, तो यहाँ पर सबसे पहले अभ्यर्थी का विवरण दिखेगा, जिसमें स्टूडेंट का नाम, आवेदन नंबर, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, श्रेणी, जेंडर, फोटो और सिग्नेचर। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सत्यापित दस्तावेज के नाम, सत्यापन की स्थिति और त्रुटि का प्रकार, रिमार्क। तो यहाँ पर आपको व्यक्तिगत विवरण, ये जो यहाँ पर सत्यापन की स्थिति में आपको सत्यापित सत्यापित लिखा हुआ दिख रहा है। और यदि आपका किसी त्रुटि के कारण यदि कोई सत्यापन नहीं होता तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा जो त्रुटि का है वो त्रुटि को सुधारना है और उसके बाद में आपके नज़दीकी महाविद्यालय में जाकर सत्यापन केंद्र से आपको सत्यापित करवाना रहेगा। और यदि किसी तरह का सत्यापन आपका सही तरीके से हो गया और किसी तरह की त्रुटि नहीं है तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर जानकारी दिखेगी। उसके बाद में हमें स्क्रॉल कर कर नीचे आना है तो यहाँ पर महत्वपूर्ण निर्देश लिखे हुए हैं। यदि सत्यापन के बाद भी कोई आवेदक की प्रवेश संबंधी पात्रता में कोई त्रुटि पाई जाती है तो सत्यापन प्रवेश तत्काल प्रभाव से निरस्त कर दिया जाएगा। इसके लिए आवेदक स्वयं उत्तरदायी होगा। किसी विवाद अथवा नियमों की व्याख्या में संबंध में आयुक्त उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन का निर्णय अंतिम एवं बंधनकारी होगा। पात्रता में संशय की स्थिति में आवेदक से संबंधित विश्वविद्यालय में पात्रता प्रमाण पत्र प्राप्त किया जाए और उसके बाद में कब आपका आवेदन सत्यापन हुआ है वो तारीख यहाँ पर दिखेगी। और यहाँ पर दोस्तों आपको वेरिफिकेशन ऑफिसर का नाम किसके द्वारा जो आपके दस्तावेज वेरीफाई हुए उनका नाम दिखेगा। उसके बाद में वेरिफिकेशन सेंटर दिखेगा, कौन से महाविद्यालय से आपके दस्तावेज वेरीफाई हुए वो दिखेगा।
उसके बाद में हमें प्रिंट पर क्लिक करना है और सत्यापित रसीद जो है, सत्यापन की रसीद, ये हमें प्रिंट कर कर अपने पास सुरक्षित रख लेनी है। तो दोस्तों इस तरीके से सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में जो कॉलेज प्रवेश यानी कि यूजी और पीजी के लिए जो आवेदन फॉर्म भरे जा रहा है उसकी जो सत्यापन रसीद है आपको इस तरीके से डाउनलोड करना है और रसीद डाउनलोड करने के बाद में अपने पास सुरक्षित रख लेनी है। तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना। हम किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो हमें कमेंट्स करना, हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करना, शेयर करना, लाइक करना और हमें सपोर्ट करना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।